Hello friends, welcome you all on Board Exam Warriors. So friends, हाजिर हूँ मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर जो है CTET NOTIFICATION से रिलेटेड। यस फ्रेंड्स, CTET ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और हम इस वीडियो में आगे देखेंगे कि फॉर्म कब से कब तक फिल होंगे और कौन-कौन फॉर्म भर सकता है और कौन-कौन फॉर्म नहीं भर सकता है। And the most important topic is कि आखिर क्यों एग्ज़ाम सेंटर आपकी चॉइस का नहीं मिलता है। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा और आपके साथ वाले जितने फ्रेंड्स हैं, अगर आपने एक भी बार CTET का एग्ज़ाम दिया है तो आपको पता होगा कि कई सारे स्टूडेंट्स को तो जो एग्ज़ाम सेंटर उन्होंने फर्स्ट प्रायोरिटी दी होती है वो मिल जाता है, जबकि कई सारे स्टूडेंट्स को वो नहीं मिल पाता है। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, आपको पता पड़ेगा कि कैसे आपको एग्ज़ाम सेंटर अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी वाला मिल सकता है। This is my channel Board Exam Warriors. Do like, share and subscribe my channel for such useful and informative videos. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही इन्फॉर्मेशन मैं आप तक सबसे पहले लाने की कोशिश करती हूँ। चलिए देखते हैं ये क्या आपका नोटिफिकेशन CBSE की तरफ से। देखिए 20/10/2022 का नोटिफिकेशन है। सो पब्लिक नोटिस है, the Central Board of Secondary Education will conduct sixteenth edition of CTET in CBT. Yes, computer based test, that is online होगा exam mode between December 2020 to January 2023. The exact date of examination will be mentioned on the admit card of the candidate. So दिसंबर 2022 से लेके जनवर, जनवरी 2023 तक आपका एग्ज़ाम चलेगा और जो भी आपकी एग्ज़ाम की डेट होगी वो आपके एडमिट कार्ड पर शो हो जाएगी। ओके, तो आगे देखिए, ये है एप्लीकेशन की details. The online application process will be start from thirty first ten twenty twenty two, मतलब 31 अक्टूबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। And last date of submission exam is twenty fourth of November twenty twenty two. तो 24 नवंबर तक आपके फॉर्म फिल होंगे, रात को तेईस बज के उनसठ मिनट तक। मीन्स <laughs> कि 12 बजे से पहले ही आपको फॉर्म फिल करना होगा। Fees can be paid up to 25, okay, और आपकी फ़ीस 25 तारीख तक सबमिट हो सकती है। द एप्लीकेशन फ़ी दोनों की देखिए, अगर आपको ओनली पेपर 1 या ओनली 2 देना है तो आपकी 1000 रुपीज़ है जनरल और ओबीसी के लिए, एंड एससी एसटी के लिए यही फीस है 500 रुपीज़। ओके, सेम अगर आपको दोनों पेपर फिल करने हैं तो जनरल और ओबीसी के लिए आपको ट्वेल्व हंड्रेड पे करना पड़ेगा, जबकि एस सी एस टी या डिफरेंशियली एबल्ड पर्सनस के लिए आपको सिक्स हंड्रेड पे करना होगा। अब देखिए ध्यान से हम उस टॉप उस टॉपिक पर बढ़ने जा रहे हैं जो मैंने आपको बताया कि आखिर आपको एग्ज़ाम सिटी आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी वाली क्यों नहीं मिलती है। फ्रेंड्स I am repeated, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। चलिए देखते हैं। सो ये लिखा हुआ है, the candidate must note that the examination centre of their choice will be allotted on first come first serve basis only as per availability of capacity in the city of examination. Means आपको जितनी जल्दी फॉर्म भर सकते हैं उतनी जल्दी फॉर्म फिल कीजिएगा। अगर आप जल्दी फॉर्म फिल करेंगे तो आपको जो प्रायोरिटी वाली जो सिटी है उसी में एग्ज़ाम देने का मौका मिल जाएगा, जबकि अगर आपने लेट फिल किया तो आपको वो सिटी बहुत ही रेयरेस्ट केस में मिलेगी। Okay, The candidate who complete the online application process and pay the fees on first come first serve basis will be allotted the examination city of their choice as per availability on the particular city. The total capacity in the particular city also available on the portal. तो अब देखिए कितनी बड़ी चीज़ निकल कर आई है कि इनके पोर्टल पर आपको ये भी पता पड़ जाएगा कि पर्टिकुलर सिटी में कितनी, कितने स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ टेस्ट देने या पेपर देने आ सकती है। Okay, If the candidate cancel the transaction, full fee will be refunded to his or her account as per the mode of payment and application will not be considered for this examination of CTET. The request for change of examination will, uh, city will not be acceptable. जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप अपनी एग्ज़ाम सिटी को बाद में चेंज करने के लिए इन पर रिट दायर करते हैं या कोई भी मैसेज सेंड करते हैं तो आप इस चीज़ के लिए इंश्योर हो जाइए कि वो नहीं होगी। इसीलिए आपको एग्ज़ाम सिटी बहुत ध्यान से फिल करनी है। ओके, तो ये रहा आज का ये नोटिस आपका। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स। और क्योंकि फॉर्म इकतीस तारीख से, इसी इकतीस तारीख से means thirty first of October से फिल होने शुरू हो रहे हैं, तो आप जितनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी फॉर्म फिल कीजिएगा ताकि आपको आपकी प्रायोरिटी वाली एग्ज़ाम सिटी मिल सके। Okay, so do like, share and subscribe Board Exam Warriors. Friends, channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.